वीडियो में क्लास टेंथ के मैथ का Exercise 2.2 के सभी क्वेश्चन के सॉल्यूशन एक एक करके देखते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, find the zeroes of following quadratic polynomial and verify the relationship between the zeroes and coefficient. आपको इसके जीरोज निकालना है और इसके जीरोज और कोएफिशिएंट का रिलेशन निकालना है। देखो कैसे करेंगे, सबसे पहले हम जीरो निकालते हैं, उसके बाद हम जो इसमें क्वेश्चन दिया उसको सॉल्व करेंगे। देखो x square minus two x minus x है, इसका sorry mine x square minus two x minus eight है यहाँ पे। सबसे पहले इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले इसमें इसको जीरो निकालो। कैसे करेंगे, देखो फर्स्ट ये जो एक्स स्क्वायर में किसका मल्टीप्लाई है, कुछ नहीं है तो वन है, यहाँ पे एट है, one into eight, one into eight क्या होता है, एट, आठ होगा, एक गुणे आठ आठ हुआ। अब आठ का फैक्टर करो, ऐसा प्लस माइनस करो कि दो आए। देखो आठ को हम कैसे लिख सकते हैं, वन इंटू एट, एक गुणे आठ लिख सकते हैं, टू टू फोर जा एट लिख सकते हैं, बस ऐसे ही लिखते हैं, या फोर टू जा एट लिख सकते हैं। देखो इसमें क्या प्लस माइनस करोगे कि बीच वाला टू आ जाए, दो आ जाए। तो अगर आप ध्यान से देखेंगे तो फोर में से चार में से दो माइनस करोगे तो दो आ जाएगा। तो जो यहाँ पे x square minus two x minus eight है, आप इसको कैसे लिख सकते हैं, x square minus four x plus two x plus two x और माइनस एट। देखो ये टू एक्स को अगर माइनस फोर प्लस टू करोगे तो प्लस माइनस माइनस हो गया, फोर में से टू गया टू, और साइन किसका लेते हैं बड़े का, तो माइनस का साइन यहाँ पे चला जाएगा। आ, ये कहाँ से आया फोर और टू, इसके फैक्टर करने से। इस ये आप क्लास नाइन्थ में सीखे हैं कि फैक्टर करके आप देखते हैं कि कैसे बीच वाला टर्म आ जाए। ऐसे मैंने इसको लिया हूँ लिया हूँ यहाँ पे माइनस फोर एक्स और प्लस टू एक्स। अब क्या करते हैं सेकेंड स्टेप में कॉमन निकालते हैं दो दो का पेयर करके। इसमें से क्या कॉमन निकलेगा, एक्स, तो यहाँ क्या हो गया एक्स माइनस फोर। फिर यहाँ से क्या कॉमन होगा, यहाँ कॉमन होगा टू एक्स माइनस फोर। जब दोनों ब्रैकेट के अंदर वाली वैल्यू सेम आए, दोनों में x minus four x minus four आ रहा है ना, इसका मतलब जो हम कर रहे हैं वो सही कर रहे हैं। तो बाहर वालों को एक बार कर दो, एक्स प्लस टू हो गया, और अंदर जो ब्रैकेट है उसको एक में कर दो तो एक्स माइनस फोर हो गया, ऐसे हो गया। अब देखो ये x minus x x plus two है ना, तो x plus two is equal to क्या हो जाएगा, जीरो। इसका मतलब x की वैल्यू क्या आ गई, माइनस टू आ गई। एक तो ये वैल्यू हो गई, दूसरी क्या है x minus four is equal to क्या हो जाएगा, जीरो। इसका मतलब x की वैल्यू क्या आ गई, यहाँ पे फोर आ गई। आप ध्यान से देखेंगे तो हम क्या निकाल चुके हैं, हम निकाल चुके हैं कि x की वैल्यू क्या आ गई, x की वैल्यू माइनस टू आ गई और x की वैल्यू क्या आ गई, x की वैल्यू फोर आ गई। अब देखो इसमें नेक्स्ट इसमें बोल रहा है कि देखो फाइंड द जीरोज, जीरोज तो हम निकाल दिए, जीरोज मतलब सॉल्यूशन क्या आ गया, एक्स की वैल्यू माइनस टू और फोर आ गई। और देखो इसमें क्या करना है, verify the relationship between the zero and coefficient, आपको इसके रिलेशनशिप को वेरीफाई करना है। मतलब देखो अब देखो यहाँ पे sum of zeros, sum of zeroes कर दो, सम ऑफ जीरोज, इसका जीरो जो मतलब क्या है, इसके सॉल्यूशन, इसके सॉल्यूशन को अगर तुम जोड़ोगे तो क्या आ रहा है, माइनस टू और प्लस फोर को जोड़ दो तो क्या आ गया, टू आ गया। और वेरीफाई करने का है, देखो सम ऑफ जीरोज का फार्मूला होता है माइनस बी बाई ए। अब देखो माइनस बी बाई ए, इसको ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन को कैसे लिख सकते हो, लिखते हो A x square plus B x plus C. तो आप यहाँ पे कोरिलेट करेंगे तो बी की वैल्यू यहाँ पे क्या है, माइनस टू है, तो माइनस और बी की वैल्यू क्या है, माइनस टू, और ए की वैल्यू क्या है, ए की वैल्यू आप इससे कोरिलेट करोगे तो क्या हो गया, वन आ गया, मतलब माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस टू आ गया, नीचे वन लिखो चाहे ना लिखो वही मतलब होता है। तो देखो सम ऑफ जीरोस दोनों को जोड़े तो दो आ गया, और इसको फार्मूले से भी कर रहे हो माइनस बी बाई ए तो टू आ गया, ऐसे वेरीफाई कर दिए। एक और आ, इसमें वेरीफाई होता है कैसे, प्रोडक्ट ऑफ जीरो, एक तो सम ऑफ जीरो होता है, दूसरा प्रोडक्ट ऑफ जीरोज होता है। प्रोडक्ट ऑफ जीरोज मतलब क्या, दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, तो मल्टीप्लाई कर दो यहाँ पे minus two into four, minus two into four क्या होता है, माइनस एट हो गया, एक ये आ गया। अब देखो वेरीफाई कैसे करते हैं, प्रोडक्ट ऑफ जीरोज का फार्मूला होता है सी बाई ए, क्या होता है, सी बाई ए। अब यहाँ पे कोरिलेट करो, ये कोरिलेट करोगे तो सी क्या हो गया, सी यहाँ पे माइनस एट आ गया, और ए क्या है, ए यहाँ पे वन है, तो ये क्या आ गया, माइनस एट आपका। ये देखो जो माइनस एट हम ऐसे मल्टीप्लाई करके देखें, हम इसको वेरीफाई भी कर दिए कि नहीं कर दिए, तो इसका मतलब ये दोनों सही है। नेक्स्ट करो, आप ऐसे ही इसको सॉल्व करेंगे। पहले आप इसके जीरोज निकालेंगे, जीरोज निकालने के बाद जो जीरो आया उसको सम करोगे, फिर इसको प्रोडक्ट करोगे और इसको वेरीफाई करोगे। चलो देखते हैं इसमें हम नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो इस, इसमें ये क्या है, ये है देखो ये फोर एस स्क्वायर। पहले देखो क्या, क्या मैं आपको बताया कि इसमें आपको पहले इसका फैक्टर करना पड़ेगा, four into one, four into one क्या हो गया फोर, फोर इंटू वन क्या हो गया फोर, और फोर को देखो फोर इंटू वन क्या हो गया फोर, और फोर को ऐसे लिखो प्लस माइनस करके कि बीच वाला टर्म फोर आ जाए। देखो फोर को कैसे लिख सकते हैं, चार गुणे एक, फोर इंटू वन हो गया, फिर टू टू ज़ा फोर, दो दूनी के चार भी होता है। तो माइनस फोर कैसे लिखेंगे, हम लिखेंगे इसको four S square minus two S Minus two s plus one. देखो माइनस टू माइनस टू क्या हो जाएगा, माइनस फोर हो जाएगा। अब देखो ये बीच वाला आ गया, अब क्या करोगे, दो दो का पेयर बनाओगे तो क्या कॉमन क्या निकलेगा, टू एस कॉमन निकलेगा, टू एस कॉमन निकलेगा इसमें से, तो ये क्या हो जाएगा, ये टू एस बचेगा। एस को ऐसे लिखो नहीं तो कन्फ्यूजन हो जा रहा है कि क्या टू है क्या फाइव है। देखो ये टू को एस, एस को ऐसे लिख दे रहे हैं तो ये माइनस क्या बचा, आ, यहाँ पे टू कॉमन निकल जाएगा तो वन बचा, और माइनस यहाँ पे कॉमन का क्या होगा, वन होगा, तो ये क्या हो गया टू एस और यहाँ पे माइनस वन हो गया। अब देखो दोनों ब्रैकेट में टू एस माइनस वन यहाँ भी आया, टू एस माइनस यहाँ भी आया, इसका मतलब ये दोनों अंदर वाला सही है, मतलब हमारे स्टेप यहाँ तक सही है। तो आंसर क्या हो जाएगा, टू एस माइनस वन एक ब्रैकेट में और दूसरे ब्रैकेट में क्या हो जाएगा, ये बाहर, बाहर वाला भी टू एस माइनस वन हो गया, मतलब two s minus one is equal to zero हो जाएगा। इसका मतलब एस की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन अपान टू हो जाएगी। ऐसे सिमिलरली दूसरे में भी तो यही है, two s minus one is equal to zero हो गया, इसका मतलब एस की वैल्यू क्या आ गई, वन अपान टू आ गई। अब देखो हम ध्यान से आप देखेंगे यहाँ पे, तो हम यहाँ पे एस की वैल्यू निकाल चुके हैं। एस की वैल्यू हम लोग क्या निकाले हैं, एस की वैल्यू हम लोग निकाले हैं वन अपान टू और वन अपान टू, यहाँ पे हम एस की वैल्यू निकाले हैं। अब ये आ गया यहाँ पे आपका वेरीफाई करने वाला, वेरीफाई करना, एक तो ये जीरो आ गई, जीरो जीरो जो मतलब सॉल्यूशन हो गया, जीरो से तो निकाल दिए। अब वेरीफाई कैसे करेंगे, जैसे हम पीछे वाले क्वेश्चन में किए हैं, sum of, sum of zeroes, पहले इसको ऐड करो, सम ऑफ जीरोज करोगे तो क्या होगा, देखो हाफ प्लस हाफ, आधा और आधा जोड़ दोगे तो क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। अब फार्मूले से करो, सम ऑफ जीरोज का फार्मूला क्या होता है, सम ऑफ जीरोज का फार्मूला होता है minus b by a, minus b by a. देखो सबसे पहले मैं यहाँ पे कोरिलेट कर देता हूँ कि आपको प्रॉब्लम ना हो। देखो यहाँ पे four s square, four s square minus four s plus one है, इसको किससे कोरिलेट करते हैं, a x square plus b x plus c से। तो आप देखेंगे यहाँ पे देखो x के जगह पे ये s है, इससे कोई मतलब नहीं है, वेरिएबल चेंज है, एक ही जैसा है। देखो a की वैल्यू यहाँ पे क्या आ गई, a की वैल्यू आपकी फोर आ गई, b की वैल्यू क्या आ गई, b की वैल्यू आपकी माइनस फोर आ गई, और c की वैल्यू क्या आ गई, c की वैल्यू आपकी वन आ गई। यही वैल्यू पुट करके आप इसको वेरीफाई करेंगे। देखो minus b by a, b minus आ गया यहाँ पे, b की वैल्यू क्या आई, b की वैल्यू यहाँ पे माइनस फोर है, तो यहाँ पे माइनस फोर पुट कर दो, अपान ये क्या आ गया, a की वैल्यू यहाँ पे फोर आ गया। तो आप इसको क्या लिख सकते हो, minus minus plus four upon four, ये कट के क्या आ गया, कट के आपका वन आ गया। तो आप देखो आप ऐसे भी जोड़े हो तो वन आया और ऐसे फार्मूले से भी लिखे हो तो वन आ गया। एक ये जीरो जा गया, दूसरा क्या होता है, दूसरा आपका होता है product of zeros. Product of zeroes में कैसे करोगे, ऐसे ही सेम करेंगे। प्रोडक्ट ऑफ जीरोज क्या होता है, दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, आप दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो one upon two.
इंटू वन अपान टू क्या हो जाएगा, वन अपान फोर हो जाएगा। करके हम वन अपान फोर तो लाए, और फार्मूले से कैसे करेंगे, जैसे सम ऑफ जीरोज का फार्मूला होता है माइनस बी बाई ए, वैसे ही प्रोडक्ट ऑफ जीरो का फार्मूला होता है सी बाई ए होता है। देखो सी बाई ए होता है, सी बाई ए, सी यहाँ पे क्या है, सी की वैल्यू आपकी वन है, क्या है वन है, और ए की वैल्यू क्या है फोर है, क्या है फोर है। देखिए आप वेरीफाई कर दिए, सम भी किए तो यहाँ पे एक आया, और इसको फार्मूले से माइनस बी बाई किए तो क्या यहाँ पे क्या आया वन आया। वैसे ही प्रोडक्ट किए इसका तो वन अपान फोर आया, और ऐसे सी बाई ए भी क्या वैल्यू आई वन अपान फोर आई। ऐसे हम इसको वेरीफाई कर चुके हैं। हेंस ये प्रूफ हो गया कि प्रोडक्ट ऑफ जीरो भी करने पे, ऐसे नॉर्मली इसके जीरोज को मल्टीप्लाई भी करने पे और फार्मूले पे रखने पे सी बाई ए पे भी आंसर क्या रहा है, वैल्यू जो है सेम आ रही है। ऐसे ही आप इसके सभी क्वेश्चन को करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, सिक्स सेवन। देखो अब इसको सिंपली अब देखो फैक्टर निकालो, देखो कैसे करते हैं, सिक्स इंटू सेवन, नहीं सॉरी, यहाँ पे देखो एक चीज़ इसमें की है, ये बीच वाले टर्म को पीछे लिखा है। सबसे पहले आप इसको बीच में लिखेंगे, देखो six x square minus seven x ये माइनस थ्री होगा। ऐसा क्यों होगा, क्योंकि स्टैंडर्ड जो फॉर्म होता है ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन का, वो क्या होता है a x square plus b x plus c होता है, यही होता है। जब आप इसको कोरिलेट करेंगे तो ए की वैल्यू क्या आ गई, सिक्स आ गई, बी की वैल्यू क्या आ गई, माइनस सेवन आ गई, और सी की वैल्यू क्या आ गई, माइनस थ्री आ गई। इतनी तो वैल्यू आपकी आ गई। अब इससे आप क्या करेंगे, आप अब आप इसे सॉल्व करेंगे। देखो यहाँ पे जो वैल्यू है six x square minus seven x minus three, आप पहले और लास्ट को मल्टीप्लाई करेंगे, सिक्स थ्री जा एटीन, क्या आ गया सिक्स थ्री जा एटीन, और एटीन का ऐसा फैक्टर करो कि सेवन आ जाए। कैसे लिख सकते हैं, नाइन टू जा, अब देखो नाइन टू जा एटीन हुआ, नौ दूनी अठारह, नौ में से दो माइनस करोगे तो क्या हो गया सेवन आ गया। तो आप इसको कैसे लिख सकते हो, six x square minus nine x plus two x minus three हो गया। अब देखो आप दो दो का पेयर इसमें बनाओगे, इसमें कॉमन क्या हो गया थ्री एक्स, तो यहाँ क्या बचा टू एक्स बचा माइनस थ्री प्लस यहाँ पे क्या कॉमन करेंगे वन, तो क्या बचा टू एक्स माइनस थ्री। इसका मतलब देखो अंदर ब्रैकेट वाला सेम आया वैल्यू, इसका मतलब यहाँ तक हम सही किए हैं। तो थ्री एक्स प्लस वन ये क्या हो जाएगा, थ्री एक्स प्लस वन हुआ, प्लस वन आपका ये एक ब्रैकेट में हो जाएगा, और यहाँ पे टू एक्स माइनस थ्री ये एक ब्रैकेट में हो जाएगा। अब आप इसको कैसे कर सकते हैं, आप, आप इसको ऐसे करेंगे three x plus one, three x plus one की वैल्यू अगर जीरो है तो देखो थ्री एक्स इजिकल टू क्या हो जाएगा माइनस वन, एक्स की वैल्यू क्या हो गई माइनस वन अपान थ्री, एक वैल्यू ये आ गई। दूसरी देखो अगर टू एक्स माइनस थ्री की वैल्यू अगर जीरो है टू एक्स की वैल्यू क्या हो गई, थ्री हो गई, तो एक्स की वैल्यू क्या हो गई, थ्री अपान टू, मतलब एक्स की वैल्यू दो आ गई, माइनस वन अपान थ्री और थ्री अपान टू, ये एक्स के दो वैल्यू आ गए। तो अब आपको क्या करना है, एक्स की वैल्यू आ गई मतलब जीरो आ गए। अब आपको यहाँ से आ, इसका वेरीफाई करना है। तो देखो sum of zeroes, sum of zeroes जो है, सम ऑफ जीरोज करो, सम ऑफ जीरोज मतलब दोनों को जोड़ दो, आ, तो देखो जोड़ोगे ऐड करोगे तो minus one upon three plus three upon two, LCM लोगे तो क्या आ गया, सिक्स आ गया, सिक्स एलसीएम थ्री टू जा तो ये माइनस टू हो गया, प्लस टू थ्री जा थ्री थ्री जा नाइन हो गया, ये ये कितना हो गया, ये आपका हो गया सेवन अपान सिक्स। ये सम ऑफ जीरोज कितना आ गया, सेवन अपान सिक्स। फार्मूला क्या होता है सम ऑफ जीरोज का, minus b upon a, b की वैल्यू क्या है माइनस सेवन, तो माइनस ये माइनस सेवन हो गया, और ए की वैल्यू क्या है सिक्स, तो क्या हो गया सेवन अपान सिक्स। आप देख रहे हैं यहाँ पे सम ऑफ जीरोज यहाँ पे सेवन अपान सिक्स, यहाँ पे सेवन अपान सिक्स, ये वेरीफाई हो गया। अब देखो आप वेरीफाई करेंगे प्रोडक्ट ऑफ जीरोज को, प्रोडक्ट प्रोडक्ट ऑफ जीरोज को वेरीफाई करेंगे। प्रोडक्ट ऑफ जीरोज मतलब दोनों को मल्टीप्लाई करो, ये क्या है minus one upon three, minus one upon three और थ्री अपान टू को मल्टीप्लाई करो, थ्री से थ्री कैंसल, तो ये क्या आ गया माइनस वन अपान टू आ गया। अब प्रोडक्ट ऑफ जीरोज का फार्मूला क्या होता है, सी अपान ए होता है। सी की वैल्यू यहाँ पे क्या है, सी की वैल्यू है यहाँ पे सी अपान, देखो प्रोडक्ट ऑफ जीरोज यहाँ पे देखो, सॉरी यहाँ पे गलती से लिख दिया, सी अपान ए, तो सी की वैल्यू क्या है यहाँ पे माइनस थ्री और ए की वैल्यू यहाँ पे क्या है सिक्स। अब इसको कट कर दो, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, मतलब वैल्यू क्या आ गई माइनस वन अपान टू। तो आप देखिए आप जो यहाँ पे निकालें इस क्वेश्चन में इन दोनों का रिलेशन, देखो यहाँ पे सम करने पे यहाँ भी सेवन अपान टू आ रहा है, यहाँ सेवन अपान सिक्स आ रहा है, यहाँ भी सेवन अपान सिक्स वेरीफाई हो गया। प्रोडक्ट करने पे क्या आ रहा है, ऐसे नॉर्मली प्रोडक्ट कर रहे हैं तो क्या आ रहा है माइनस वन अपान टू, और फार्मूले से भी कर रहे हैं तो कैसे आ रहा है माइनस वन अपान टू, ऐसे हम वेरीफाई कर दिए। ऐसे ही आप इसके नेक्स्ट क्वेश्चन को भी करेंगे। देखिए फोर्थ पार्ट है इसमें four u square, four u square plus eight u इतना ही है और सी कुछ नहीं है तो क्या लिख सकते हैं जीरो। आप इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में अगर लिखेंगे, स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होता है, स्टैंडर्ड फॉर्म होता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन का a x square plus b x plus c equal to zero होता है। मतलब आपको रिलेट करेंगे तो ए की वैल्यू यहाँ पे फोर है, बी की वैल्यू क्या है, बी की वैल्यू यहाँ पे आपका एट है और सी की वैल्यू क्या है, सी की वैल्यू यहाँ पे जीरो है। आप इसमें से आप क्या करेंगे, अब यहाँ पे आप जो ये क्वेश्चन है इसमें से आप इसके जीरोज निकालेंगे। जीरोज कैसे निकालेंगे, देखो जो ये इक्वेशन दिया हुआ है four u square plus eight u इक्वल टू जीरो है। देखो इसको आप क्या करोगे, क्या कॉमन हो रहा है, फोर यू कॉमन करो, तो यहाँ पे क्या बचा आपका, यू बचा प्लस टू बचा। देखो तो फोर यू किसके बराबर हो जाएगा, जीरो के बराबर होगा, और यू प्लस टू किसके बराबर होगा, जीरो के बराबर होगा। इसका मतलब u की वैल्यू क्या आ गई, जीरो आ गई, और u की वैल्यू क्या आ गई, माइनस टू आ गई। U की वैल्यू दो आ गई, u की वैल्यू क्या क्या आई, u की वैल्यू जीरो आई और माइनस टू आई। चलिए अब हम इसको वेरीफाई करते हैं। जब आप इसको वेरीफाई करेंगे तो कैसे करेंगे, देखो जीरोज की वैल्यू तो आ गई, क्या क्या सॉल्यूशन है इसके। अब देखो हम वेरीफाई करेंगे सम ऑफ जीरो से। सम ऑफ जीरोज कैसे निकालेंगे, सम ऑफ जीरोज आपका होता है दोनों को जोड़ दो, जीरो प्लस और दूसरा सॉल्यूशन क्या निकाले हो, टू। देखो जीरो जोड़ सॉल्यूशन एक ही चीज होती है, जीरो या माइनस टू हो गया तो जीरो माइनस टू की वैल्यू क्या हो गई, माइनस टू आ गई। अब फार्मूला लगाओ, फार्मूला क्या होता है, minus b by a. B की वैल्यू क्या आई है, एट, तो माइनस एट बाई ए की वैल्यू फोर आ गई, फोर से काट कट करो, टू माइनस टू, देखो यहाँ भी माइनस टू यहाँ भी माइनस टू, मतलब वेरीफाई हो गया। सम ऑफ जीरो तो वेरीफाई हो गया। अब आप क्या करेंगे, प्रोडक्ट ऑफ जीरो को वेरीफाई करेंगे। प्रोडक्ट ऑफ जीरोस को आप वेरीफाई करेंगे। प्रोडक्ट ऑफ जीरोज दोनों को मल्टीप्लाई करो, जीरो का मल्टीप्लाई करोगे जीरो माइनस टू से तो क्या आ जाएगा, zero multiply by minus two आपका जीरो आ जाएगा। फिर देखो फार्मूला क्या होता है प्रोडक्ट ऑफ जीरोज का, सी बाई ए होता है। सी की वैल्यू क्या है, जीरो है, ए की वैल्यू क्या है, फोर है। अगर आप किसी नंबर को फोर से डिवाइड कर, किसी भी नंबर को आप जीरो से डिवाइड करेंगे तो आंसर क्या आएगा, जीरो आएगा। तो आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो आपका ये वेरिफिकेशन पूरा हो चुका है। क्यों? क्योंकि आपको प्रोडक्ट आप नॉर्मली भी करने पे जीरो आ रहा है और फार्मूले से भी करने पे जीरो आ गया। आप यहाँ पे सॉल्यूशन भी निकाल दिए हैं, इसके जीरोज भी निकाल दिए हैं और इसको वेरीफाई भी कर चुके हैं। ऐसे ही आप इसके सभी पार्ट को करेंगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें question number five. Question number five है, इसमें आप जीरोज निकालिए। देखिए क्या दिया हुआ है यहाँ पे, पहले आप देखिए टी स्क्वायर, टी स्क्वायर और क्या है, टी स्क्वायर माइनस फिफ्टीन है। आप इसमें आप ये सी की वैल्यू तो है ही, टी स्क्वायर आप इस इक्वल टू जीरो लिख सकते हो। यहाँ पे देखो, यहाँ पे बीच में जो जो हम फार्मूला लिखते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन का, a x square plus b x plus c is equal to zero. जब आप इसको कोरिलेट करते हैं सभी टर्म से तो आप ध्यान से देखेंगे इसमें बीच वाली बी एक्स की वैल्यू नहीं दी हुई है, मतलब यहाँ पे एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, टी, और तो यहाँ पे ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, ए की वैल्यू मतलब यहाँ किससे मल्टीप्लाई है, कुछ नहीं तो वन हो गया, तो यहाँ पे ए की वैल्यू वन हो गया। बी की वैल्यू क्या हो जाएगी, जो टी वेरिएबल टी है इसमें कहीं तो है ही नहीं, तो बी की वैल्यू कुछ नहीं है तो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और सी की वैल्यू, कांस्टेंट की वैल्यू यहाँ पे क्या है, सी की वैल्यू यहाँ पे माइनस फिफ्टीन है। क्या है, सी की वैल्यू यहाँ पे माइनस फिफ्टीन है। चलिए आप इसको कैसे करेंगे सॉल्व। अब देखो यहाँ पे आप इसके जीरोज निकालो। क्वेश्चन क्या दिया है, क्वेश्चन है टी स्क्वायर माइनस फिफ्टीन। हम कैसे कर सकते हैं, देखो हम टी को लिख सकते हैं टी का होल स्क्वायर टी स्क्वायर को, और फिफ्टीन को क्या लिख सकते हैं, रूट ओवर फिफ्टीन का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। देखें इसको, देखो चलो हम इसको यहाँ पे करते हैं। आप इसको सॉल्व करेंगे तो क्या लिख सकते हैं, आप इसको नीचे हम लिखे हैं टी स्क्वायर को क्या लिख सकते हैं, टी का होल स्क्वायर, और फिफ्टीन को क्या लिख सकते हैं, रूट ओवर फिफ्टीन का होल स्क्वायर। आप अगर इसको ध्यान से देखोगे तो ये फार्मूला किसका बन गया, A square minus B square. इसका फार्मूला क्या होता है, एक ब्रैकेट में ए प्लस बी और दूसरे में क्या हो गया, ए माइनस बी हो गया। तो आप इसको कैसे लिख सकते हो, टी प्लस, ये आपका टी है, t plus root over fifteen एक ब्रैकेट में, और दूसरे ब्रैकेट में क्या हो जाएगा, t minus root over fifteen. अब देखो टी की वैल्यू क्या आ गई, टी की वैल्यू एक बार माइनस इसको ले जाओगे उधर तो क्या हो जाएगा, माइनस फिफ्टीन, और ये t minus fifteen, t minus root over fifteen equal to zero, तो टी की वैल्यू क्या हो जाएगी, रूट ओवर फिफ्टीन हो जाएगी। क्या हो जाएगी, रूट ओवर फिफ्टीन। तो देखो आप इसको अब देखो ये तो आ गई जीरो आ गई, तो जीरोस तो आप इस, आपका यहाँ पे आ गया जीरोस, तो जीरोस जो है आपके ये आ गए दो, माइनस फिफ्टीन और प्लस फिफ्टीन। अब हमको क्या करना है, हमको वेरीफाई करना है। वेरीफाई कैसे करेंगे, सम ऑफ जीरोज करो। Sum of zeroes, sum of zeroes क्या है, दोनों को जोड़ दो, माइनस रूट ओवर फिफ्टीन और प्लस रूट ओवर फिफ्टीन, दोनों प्लस माइनस क्या हो गए, कैंसिल होके जीरो हो गए। अब देखो फार्मूले से करोगे तो माइनस सम ऑफ जीरोज का फार्मूला क्या होता है, माइनस बी बाई ए होता है। माइनस बी, यहाँ देखो बी की वैल्यू क्या है जीरो और ए की वैल्यू क्या है, ए की वैल्यू वन है, मतलब वैल्यू क्या आ गई जीरो। देख रहे हैं दोनों इक्वल हो गया। देखो एक तो वेरिफिकेशन हो गया, सेकेंड वेरिफिकेशन देखो प्रोडक्ट ऑफ जीरो, क्या product of zeros, product of zeros, product of zeros करेंगे कैसे, दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, माइनस रूट ओवर फिफ्टीन और मल्टीप्लाइड बाई रूट ओवर फिफ्टीन, क्या आ जाएगा, रूट एक में आ जाएंगे, माइनस बाहर है, रूट एक में fifteen into fifteen, fifteen into fifteen आ गया, दो फिफ्टीन में से कॉमन निकालोगे तो क्या आ जाएगा, माइनस फिफ्टीन आ गया। फिर देखो फार्मूला क्या होता है, सी बाई ए, सी की वैल्यू देखो, सी की वैल्यू क्या है माइनस फिफ्टीन और ए की वैल्यू क्या है वन, मतलब वैल्यू क्या आ गई माइनस फिफ्टीन आ गई।
यहाँ अच्छे से लिख दो, वैल्यू क्या आ गई आपकी, वैल्यू आपकी माइनस फिफ्टीन आ गई। तो आप इसको ध्यान से देखोगे तो प्रोडक्ट की दोनों value minus fifteen minus fifteen equal आ गई कि नहीं, और यहाँ पे सम की दोनों वैल्यू जीरो जीरो आ गई। तो ऐसे आप इसको वेरीफाई कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो इसमें क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे देखो है three x square, three x square minus x plus four है, सॉरी यहाँ पे क्या है माइनस है। आप क्या करेंगे, पहले इसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन, स्टैंडर्ड जो इक्वेशन होता है क्वाड्रेटिक का क्या होता है, A x square minus b x, नहीं x square plus b x plus c equal to zero होता है। इसे कोरिलेट, कोरिलेट करेंगे तो ए की वैल्यू क्या आ गई, थ्री आ गई, बी की वैल्यू क्या आ गई, माइनस वन आ गई, और सी की वैल्यू क्या आ गई, फोर आ गई। ये जो है स्टैंडर्ड इक्वेशन हो गया। अब आप क्या करेंगे इसमें, अब आप इसमें वैल्यूज निकाल दो। कैसे करेंगे हम वैल्यूज निकालेंगे, तो वैल्यूज आप इसका निकालोगे ये कैसे, इसका जो जीरोज है, जीरोज पूछता है पहले ना, पहले जीरो निकालो। जीरो जो हम इसमें कैसे निकालेंगे, जो इक्वेशन है three x square minus x minus four equal to zero है। तो देखो पहले और लास्ट टर्म को मल्टीप्लाई करते हैं, थ्री इंटू फोर क्या हो गया ट्वेल्व, और ट्वेल्व को प्लस माइनस ऐसे करो कि बीच में देखो क्या है माइनस वन है, वन आ जाए तो ट्वेल्व को कैसे करोगे, फोर थ्री या ट्वेल्व, फोर में से थ्री माइनस करोगे तो वन आ जाएगा। तो कैसे लिख सकते हो, three x square minus four x और plus three x minus four हो गया। अब देखो प्लस माइनस करोगे तो फोर में से वन गया, दो दो टर्म का पेयर बनाते हैं, यहाँ क्या कॉमन हो जाएगा एक्स, तो क्या हो जाएगा three x minus four plus यहाँ का क्या कॉमन होगा वन, तो थ्री एक्स माइनस फोर। दोनों देखो अंदर ब्रैकेट में सेम है, इसका मतलब क्या हम यहाँ तक सही किए हैं। नेक्स्ट में क्या हो जाएगा एक्स प्लस वन हो जाएगा। देखो ऊपर लिखो इसको, आप इसको लिखोगे यहाँ पे तो क्या हो जाएगा एक्स प्लस वन एक ब्रैकेट में हो जाएगा और दूसरे ब्रैकेट में क्या हो जाएगा, दूसरे ब्रैकेट में हो जाएगा थ्री एक्स माइनस फोर, ये दूसरे ब्रैकेट में हो जाएगा। तो देखो आप एक्स, आप x plus one is equal to zero हो जाएगा और three x minus four equal to क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा। तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगा माइनस वन और यहाँ पे एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी फोर अपान थ्री हो जाएगी। देखो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, एक्स की वैल्यू आपकी माइनस वन आ गई और फोर अपान थ्री आ गई। तो ये तो आप इसके क्या निकाल दिए, जीरोज निकाल दिए। अब हमें इसमें क्या निकालना है और अब हमें इसको वेरीफाई करना है। चलो वेरीफाई कर दो। वेरीफाई कैसे करेंगे, पहले हम करते हैं सम ऑफ जीरोज। क्या करते हैं, sum of zeros. Sum of zeros दोनों को जोड़ दो, माइनस वन और प्लस फोर अपान थ्री करोगे, एलसीएम लोगे तो यहाँ पे थ्री आ जाएगा, ये माइनस थ्री प्लस फोर तो कितना हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा one upon three, one upon three हो गया। फार्मूले से रखो, फार्मूला आप रखोगे तो क्या होगा, सम ऑफ जीरोज का फार्मूला क्या होता है माइनस बी बाई ए। तो माइनस बी, बी क्या है यहाँ पे माइनस आ, वन है और ए क्या है यहाँ पे थ्री, सॉल्व करोगे तो क्या हो जाएगा minus minus plus one upon three हो गया। फिर देखो यहाँ पे फिर प्रोडक्ट ऑफ जीरोज निकालो, देखो दोनों सेम आ गया जीरोज का। फिर प्रोडक्ट ऑफ जीरोज कैसे होगा, प्रोडक्ट ऑफ जीरोज का फार्मूला होता है, क्या होता है, पहले फार्मूला मत लिखो, पहले मल्टीप्लाई करके देखो, minus one into four upon three करोगे तो क्या आ जाएगा, माइनस फोर अपान थ्री आ गया। फार्मूला क्या होगा, सी बाई ए, सी की वैल्यू क्या है यहाँ पे, सी की वैल्यू यहाँ पे फोर है और ए की वैल्यू क्या है यहाँ पे थ्री है, क्या है थ्री है। तो देखो यहाँ पे सी बाई ए, इसमें देखो कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, प्रोडक्ट यहाँ पे करेंगे तो यहाँ पे आपका आ, सी बाई ए, देखो यहाँ पे, देखो यहाँ पे गलती हो गई, सॉरी, यहाँ पे सी की वैल्यू क्या है माइनस फोर है, मैं यहाँ पे क्या लिखता हूँ, क्या लिख दिया हूँ प्लस फोर, तो यहाँ पे माइनस फोर हो जाएगा, तो यहाँ पे सी की वैल्यू क्या होगी माइनस फोर। देखो ऐसे हम चेक करते हैं कि जो हम किए हैं सही किए कि नहीं, क्योंकि देखो यहाँ पे मैं वैल्यू गलत लिया था, यहाँ पे प्लस ले लिया था, तो यहाँ पे यहाँ पे माइनस आ रहा था लेकिन यहाँ पे प्लस आ रहा था, ऐसा नहीं हो सकता है, दोनों जगह क्या होने चाहिए, सेम होने चाहिए। तो आप ध्यान से आप इसमें देख रहे हैं कि सम करने पे क्या रहा है आपका वैल्यू, सम जो है आपका करने पे आपका वन अपान थ्री आ रहा है और यहाँ भी आपका क्या आ रहा है वन अपान थ्री आ रहा है। इसका मतलब ये क्या है, सही है, ये वेरिफिकेशन क्या है, सही है। वही आपका प्रोडक्ट करने पे देखो माइनस फोर अपान थ्री यहाँ पे आ रहा है, प्रोडक्ट करने पे यहाँ पे भी माइनस फोर अपान थ्री, ऐसे एक नॉर्मली कर रहे हैं, एक फार्मूले से कर रहे हैं, ऐसे ही आप इसको वेरीफाई करेंगे। ये था इस पार्ट का फर्स्ट वाला का सभी का सॉल्यूशन। अब देखो सेकंड क्वेश्चन है इसमें, सेकंड देखो find a quadratic polynomial each with the given number as the sum and product of each zero. क्या होता है, फार्मूला होता है x square minus alpha plus beta into x plus alpha beta is equal to zero. तो देखो अगर आप इसके कैसे करोगे, इन दोनों को देखो आप इसमें क्या करोगे, ये यहाँ पे दिया हुआ है कि सम और प्रोडक्ट मतलब अल्फा प्लस बीटा, इसकी वैल्यू क्या दी हुई है वन अपान फोर दिया हुआ है, और माइनस वन क्या है, ये अल्फा इंटू बीटा प्रोडक्ट। देखो पहले दिया ना सम और प्रोडक्ट दिया है, सम आपका वन अपान फोर है और अल्फा बीटा प्रोडक्ट क्या दिया है माइनस वन दिया है, इस पे पुट कर दो। एक्स स्क्वायर सम क्या दिया है यहाँ पे, सम आपका दिया है one upon four x plus alpha beta क्या है यहाँ पे minus one is equal to zero हो गया। अब आप ये क्या हो जाएगा x square minus x by four और ये minus one is equal to zero. आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा, एलसीएम लेके, एलसीएम लेंगे तो फोर एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा, four x square minus x minus four is equal to zero. ये आपका क्या हो जाएगा, यही आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ जाएगा। कैसे मैं किया, एलसीएम लोगे ना तो ये आपका four x square minus x minus four equal to zero, यही आप ऐसे इसको करोगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो इसमें क्या है, सेकेंड है, इसमें सभी क्वेश्चन आप ऐसे ही सेम करेंगे। देखो यहाँ पे दिया है सम और प्रोडक्ट दिया हुआ है, मतलब अल्फा प्लस बीटा जो उसके स्क्वायर है, जो इसके ये सॉल्यूशन है, रूट है, इसकी जो जीरोज हैं इसकी वैल्यू क्या दी हुई है। देखो सभी नेम एक ही होते हैं, या तो जीरो बोलो या फिर सॉल्यूशन बोलो, ये सभी एक ही होते हैं। तो देखो आ, दोनों को, दोनों का सम कितना दिया हुआ है, रूट ओवर टू दिया हुआ है, दोनों का मल्टीप्लाई कितना दिया है, अल्फा इंटू बीटा, दोनों का मल्टीप्लाई कितना दिया है, वन अपान थ्री दिया है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन निकालना है, फार्मूला क्या होता है, फार्मूला होता है x square minus alpha plus beta into x plus alpha beta is equal to zero हो गया। वैल्यू पुट अप करो, एक्स स्क्वायर माइनस दोनों को जोड़ने पे क्या आया, alpha plus beta root over two आया, और ये एक्स अल्फा बीटा दोनों का मल्टीप्लाई कितना है, one upon three is equal to zero. आप एलसीएम लो, पीछे वाला तो मैं डायरेक्ट कर दिया, एलसीएम लेकर देखो कैसे करोगे, तो आपका ये क्या हो जाएगा, थ्री एक्स स्क्वायर हो जाएगा minus three root two x हो जाएगा plus one is equal to zero. इसका मतलब आपका three x square minus three root two x plus one, और ये इधर जाएगा थ्री जीरो से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, ये आपका जीरो हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो यही आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो जाएगा, three x square minus three root over two x plus one is equal to zero. Next question देखो इसमें क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन वही सेम है। अब मैं देखो डायरेक्ट लिखता हूँ, x square minus alpha plus beta, formula क्या है, alpha plus beta into x plus alpha beta is equal to क्या है, जीरो। यहाँ पे देखो दोनों का सम क्या दिया हुआ है, जीरो दिया हुआ है, तो अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू क्या दी हुई है, जीरो इंटू एक्स हो जाएगा, प्लस दोनों का मल्टीप्लाई कितना दिया हुआ है, रूट ओवर फाइव दिया हुआ है, तो यहाँ root over five is equal to zero हो जाएगा। जीरो के साथ आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा, ये आपकी वैल्यू जीरो आ जाएगी। तो इसमें इसका इक्वेशन क्या हो जाएगा, x square plus root over five is equal to zero हो जाएगा। क्या हो जाएगा, x square x square plus root over five is equal to zero. यही जो है इसका क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो जाएगा। चलो देखते हैं अब हम इसके नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप इसका, इसमें देखो ये ये तो और सिंपल हो गया। देखो पहले फार्मूला लिखो, x square minus alpha plus beta into x plus alpha beta is equal to zero. X square, देखो ये सम का है, सम ऑफ प्रोडक्ट है, अल्फा प्लस बीटा की value one, alpha into beta की वैल्यू वन, पुट अप कर दो, अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू वन इंटू एक्स हो गया, अल्फा बीटा की value one is equal to zero. तो ये आपका क्या हो गया, x square minus x plus one is equal to zero. यही जो है इसका क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, फिफ्थ देखो क्वाड्रेटिक इक्वेशन देखो, alpha plus beta, alpha plus beta पहला क्या हो गया, इसका वैल्यू क्या है माइनस वन अपान फोर है, और अल्फा इंटू बीटा दोनों का प्रोडक्ट की वैल्यू क्या है वन अपान फोर है। फार्मूला क्या होता है, x square minus alpha plus beta, alpha plus beta into x plus alpha beta is equal to क्या हो जाएगा जीरो। तो देखो एक्स स्क्वायर अल्फा बीटा की वैल्यू क्या है, अल्फा प्लस बीटा की माइनस वन अपान फोर और इंटू एक्स, दोनों का मल्टीप्लाई की वैल्यू क्या है one upon four is equal to zero हो गया। तो आप इसको सॉल्व करोगे तो एक्स स्क्वायर माइनस माइनस क्या हो गया plus one upon four x plus one upon four is equal to zero. आप इसको एलसीएम लोगे तो क्या हो गया, ये नीचे आपका फोर आ गया तो फोर से मल्टीप्लाई हो जाएगा ऊपर, फोर एक्स स्क्वायर प्लस ये x plus one is equal to क्या हो गया जीरो हो गया। तो ये क्या आ गई four x square plus x plus one is equal to zero. ये क्या हो गया, यही इसका क्वाड्रेटिक इक्वेशन इसमें हो जाएगा, four x square plus x plus one is equal to zero. Next question देखो इसमें क्या है, question number five, alpha plus beta, alpha plus beta की वैल्यू क्या हो गई फोर हो गई, और अल्फा इंटू बीटा दोनों का प्रोडक्ट की वैल्यू क्या हो गई वन हो गई। अब देखो क्वाड्रेटिक इक्वेशन का फार्मूला क्या होता है, x square minus alpha plus beta, alpha plus beta into x plus alpha beta is equal to क्या हो गया जीरो। तो ये क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस, देखो दोनों का सम कितना दिया हुआ है फोर एक्स हो गया, प्लस वैल्यू पुटअप कर दीजिए, अल्फा इंटू बीटा क्या हो गया वन is equal to zero. तो आपका क्या हो गया x square minus four x plus one is equal to zero. यही जो है इसकी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल हो जाएगी। देखो ये था इस एक्सरसाइज के सभी क्वेश्चन का सॉल्यूशन। हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एक्सरसाइज के सभी क्वेश्चन के सॉल्यूशन के साथ। तब तक के लिए keep smiling, have a nice day. Okay, thank you.